Hi guys, welcome back to my channel Ambiya ki Arzoo में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज के वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं inspiredmakeup look. इस मेकअप लुक के लिए मैंने बहुत ही अफोर्डेबल प्रोडक्ट का यूज किया है और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसे आप अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनके लिए भी हेल्पफुल हो सके। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, ये बिल्कुल फ्री है। और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि मैं जो भी नई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।
सबसे पहले डाबर गुलाबरी रोज़ टोनर का मैंने यूज किया। इसे अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे और इसे अच्छे से ड्राई कर लेंगे। नेक्स्ट मैंने निविया सॉफ्ट मॉइस्चराइज़र लिया है और इसे भी अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप अच्छे से मॉइस्चराइज़र का यूज करें, उसमें कोई कमी ना करें। नेक्स्ट मैंने स्वीट ब्यूटी प्राइमर का यूज किया है। इसे हम अपने टी जोन एरिया पर अच्छे से अप्लाई करेंगे ताकि हमारे ओपन पोर्स अच्छे से लॉक हो जाए। और अगर आपके पास कोई प्राइमर नहीं है तो आप एलोवेरा जेल का भी यूज कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा वर्क करता है। नेक्स्ट मैंने लैक्मे का लिक्विड फाउंडेशन का यूज किया है। और आप कोई भी लिक्विड फाउंडेशन लगाते हैं तो आप उसे अच्छे से सेक कर लें, फिर उसे अप्लाई करें। इससे हमारा बेस बिल्कुल इक्वल लगेगा। और इसे हम डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से अपने फाउंडेशन को ब्लेंड कर लेंगे। मैंने स्विस ब्यूटी का कंसीलर लिया है और इसे अपने आईलिड पर अच्छे से अप्लाई कर लेंगे और इसे भी डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अगर आप कोई कंसीलर परचेज करना चाहते हैं तो ये कंसीलर बहुत ही अच्छा है, आप चाहें तो इसे परचेज कर सकते हैं और बहुत ही अफोर्डेबल भी है। नेक्स्ट मैंने अपने आईब्रो को शेप देने के लिए हुडा ब्यूटी के आईशैडो पैलेट से इन दोनों शेड को मिक्स करके अपने आईब्रो को शेप दिया है। आप चाहें तो आईब्रो पेंसिल का भी यूज कर सकते हैं। आई मेकअप के लिए मैंने एक ब्राउन लिप लाइनर से अपने लोअर लैश लाइन पे एक लाइन ड्रॉ किया है और इसे मैंने एक एंगल ब्रश की हेल्प से इसे स्मज किया है। नेक्स्ट मैंने हुडा ब्यूटी के आईशैडो पैलेट से एक लाइट शेड लेकर अपने क्रीज लाइन पर अप्लाई किया और इसे हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे ताकि किसी तरह का कोई हार्श लाइन ना दिखे। नेक्स्ट मैंने डार्क ब्राउन शेड लेकर उसे क्रीज लाइन पर अप्लाई किया है और उसे भी हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे।
नेक्स्ट मैंने हिमालय का काजल लिया और इसे एक ब्रश के हेल्प से अपने लोअर लेस लाइन पर अप्लाई करेंगे। इसे हम ब्लैक आई शेडो लेकर इसे स्मज करेंगे ताकि स्मोकी लुक आए। मैंने लोअर लेस लाइन पर भी काजल का अप्लाई किया है। ब्लैक और ब्राउन आई शेडो को मिक्स करके मैंने लोअर लेस लाइन पर उसे ब्लेंड किया है। आई शेडो फॉल आउट हुए थे, उसे मैंने एक ब्रश की हेल्प से क्लीन किया है। मैंने अपने फेस को कंटूर करने के लिए पाउडर कंटूर का यूज किया है। और मैंने हुडा ब्यूटी के आई शेडो पैलेट से ही ब्राउन शेड को लेकर उसे अपने फेस को कंटूर किया है। कंटूर करने से हमारा फेस बिल्कुल शार्प हो जाता है और बहुत ही अच्छा लुक आता है। और ब्लशर के लिए मैंने सेम पैलेट से इस कलर को लेकर अपने चिक को ब्लश किया है। मस्कारा के लिए मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का मस्कारा यूज किया है। ये आपको वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के अंडर तक मिल जाता है। लिपस्टिक के लिए मैंने यहाँ पर सेवन हेवन्स का रेड मैट लिपस्टिक का यूज किया और इसकी प्राइस हंड्रेड रुपीज़ की समथिंग है। लास्ट में मैंने अपने मेकअप को कंप्लीट करने के लिए एक ब्लैक बिंदी का यूज किया है, जो कि बहुत ही प्यारा लुक आया है। आप लोगों को ये लुक कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। अगर आपको कुछ क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं।